Hello Friends, इस वीडियो में बात करने वाले हैं passport में लगने वाले डॉक्यूमेंट की। फ्रेंड्स, काफ़ी लोगों का कमेंट यह रहता है कि passport में कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट ले जाएं। कई बार क्या होता है कि लोगों को जो है passport ऑफिस से ही रिटर्न आ जाना पड़ता है, जो कि उनका डॉक्यूमेंट कंप्लीट नहीं होता है। ऐसे में दोस्तों, आप जब भी passport ऑफिस विजिट करें तो अपना डॉक्यूमेंट प्रॉपर जो है चेक कर लें एंड वहाँ जो डॉक्यूमेंट ले जाएं वो आपका जो है सही होना चाहिए, ओरिजिनल होना चाहिए, ताकि आपको वहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम ना आए। सो सबसे पहले बात करते हैं, अगर आप एक नया passport का फॉर्म फिल कर रहे हैं, यानी एक फ्रेश passport है, आप जो है फर्स्ट टाइम अपना passport जो है बनवा रहे हैं, फॉर्म को फिल करते हैं। सो सबसे पहले तो आपको जो है लास्ट में एक ऑप्शन मिल जाता है डॉक्यूमेंट चूज करने का। वहाँ पे जो भी आप डॉक्यूमेंट चूज करते हैं वह डॉक्यूमेंट आपको ले जाना होता है। दोस्तों साथ साथ में यह भी बताता चलूँ कि अगर आप एक नया passport का फॉर्म भरना चाहते हैं या फिर रिन्यूअल का फॉर्म भरना चाहते हैं तो उसका वीडियो मैं ऑलरेडी बना दिया हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, पूरा वीडियो जो है वॉच कर सकते हैं। सो फ्रेंड, डॉक्यूमेंट में क्या-क्या ले जाना चाहिए आपको। अगर आपके पास टेंथ का सर्टिफिकेट है तो आपको अपना ओरिजिनल टेंथ का सर्टिफिकेट ले लेना है और साथ-साथ में आपका आधार कार्ड रहेगा, जो कि एक छोटा साइज का आधार कार्ड एंड एक बिग साइज का आधार कार्ड, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये बड़ा वाला साइज का, और ये भी वेरीफाई आधार कार्ड होना चाहिए, जो कि यहाँ पे टिक भी लगा हुआ है वेरीफाई का। एंड उसके अलावा क्या ले जाना चाहिए, बैंक पासबुक। और अगर आपके पास बैंक खाता नहीं है तो आपको खाता खुला लेना चाहिए और जब भी आप वहाँ पे जाएं तो अपना बैंक पासबुक ज़रूर ले जाएं और साथ-साथ में आपका बैंक पासबुक जो है अपडेट होना चाहिए। और फ्रेंड्स, अगर आपको अपडेट पासबुक नहीं पता तो अपडेट का मतलब यह होता है कि आपके पासबुक पे छः महीने की अंदर की एंट्री होना चाहिए, यानी जो प्रिंट होता है पासबुक पे, जैसे कि अगर आप लेन देन करते हैं तो उसका जब प्रिंट करवाते हैं तो पासबुक पे पूरा जो है प्रिंट हो जाता है, सो वह आपका छः महीने के अंदर का होना चाहिए। इसी को जो है बोलते हैं अपडेट पासबुक। और पासबुक भी आपका वेरीफाई होना चाहिए, उस पर सिग्नेचर मोहर लगा होना चाहिए बैंक की तरफ से। सो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने जो डॉक्यूमेंट बताया वो आपके समझ में आ गया होगा। और अगर आप passport भरते समय जो डॉक्यूमेंट चूज करते हैं उसमें कुछ अदर भी डॉक्यूमेंट चूज कर लिए हैं तो वह भी आपको डॉक्यूमेंट ओरिजिनल एंड कॉपी लेकर जाना होता है और साथ साथ में जो अपॉइंटमेंट लेटर होता है उसको भी लेकर जाना होगा। दोस्तों, जब भी आप passport ऑफिस विजिट करेंगे तो सबसे पहले आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा और अगर आपका डॉक्यूमेंट सही है तो आपका जो है सब कुछ आसानी से हो जाएगा, यानी आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो इसीलिए आप passport ऑफिस जाने से पहले जो है आप अपना डॉक्यूमेंट एक बार अच्छे तरह से नाम एंड एज एंड एड्रेस खुद से भी चेक कर लें एंड उसके बाद जो है passport ऑफिस विजिट करें तो आपके कार्य में जो है कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। और दोस्तों, जब आप passport ऑफिस विजिट करते हैं तो सबसे पहले आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा एंड फोटो फिंगर होगा। वहाँ का कार्य कंप्लीट होने के बाद जो है आपको एक फ़ाइल नंबर मिल जाता है, जो कि उस फाइल नंबर से जो है आप ट्रैक भी कर सकते हैं। ट्रैक कैसे करना है उसका मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप पूरा वीडियो वॉच कर सकते हैं। एंड उसके बाद नेक्स्ट डे आपका जो है थाने से भी रिपोर्ट लग जाता है, थाने से भी वेरिफिकेशन के लिए कॉल आ जाता है, जो कि आपको वहां पर जा कर के अपना रिपोर्ट लगवाना होता है। सो जब आपका जो है थाने से भी रिपोर्ट लग जाता है, सो आपको कुछ नहीं करना है, आपको कुछ दिन वेट करना है, आपका passport जो है डाक द्वारा आपके घर पर आ जाएगा। और इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपके माइंड में कोई भी सवाल है तो आप जो है कमेंट करके पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.